आज हम ultrasound इमेजेस को रीड करना सीखेंगे। जब भी आपको अपनी इमेजेस पे इस तरह का ओवल सा स्ट्रक्चर नज़र आए तो समझ जाएं कि ये बेबी का हेड है। आप लोग अक्सर मुझे बेबी के हेड की इमेजेस भेज देते हैं और पूछते हैं कि बताइए इसका जेंडर क्या है। बेबी का हेड देख के कोई भी इसका जेंडर आपको नहीं बता सकता। ये वाइट ट्रिम सब की सब बेबी के हेड की बोन्स हैं और इसके अंदर मौजूद है बेबी का ब्रेन। हम ultrasound के दौरान बेबी के ब्रेन का हर पार्ट बगौर देखते हैं। हेड के आगे की तरफ जाएं तो नज़र आता है बेबी का फेस। फेस पर मौजूद आइज़, नोज़, नॉस्ट्रिल्स और लिप्स बगौर देखे जाते हैं, ख़ास तौर पर अपर लिप। फिर हम देखते हैं बेबी की नेक और उसके बाद दाखिल हो जाते हैं बच्चे के चेस्ट में। चेस्ट में एंटर होते ही हमें नज़र आता है हार्ट और फिर हम सुनते हैं बच्चे की heartbeat. बेबी का एब्डोमेन शुरू होते ही हमें नज़र आता है स्टमक लेफ़्ट साइड पे और यहाँ पर ही हम बच्चे का एब्डोमिनल सरकमफ्रेंस यानी AC मेजर करते हैं। स्टमक के थोड़ा सा नीचे और थोड़ा सा पीछे नज़र आती हैं बच्चे की किडनीज़ और थोड़ा सा नीचे जाएं तो नज़र आता है यूरिनरी ब्लैडर। इसके बाद बारी आती है दोनों लेग्स और दोनों हैंड्स की। लेग्स में सबसे पहले हम देखते हैं थाई बोन, जिसे फीमर कहते हैं और इसकी लंबाई को मेजर किया जाता है, जिसे FL से ज़ाहिर करते हैं। यहाँ पर पहुँचते ही हम बेबी का जेंडर एरिया भी देख लेते हैं, जो कि इस बेबी में नज़र आ रहा है थ्री पैरेलल लाइंस के साथ baby girl. स्कैन के दौरान हमें एंटीरियर वॉल पर प्लासेंटा भी अटैच नज़र आ रहा है और ये Fundal Anterior placenta है। देखें यूट्रस के टॉप से स्टार्ट हो रहा है और आगे एंटीरियर वॉल को कवर कर रहा है। Fundal Anterior placenta ज़्यादातर अपर सेगमेंट में ही होते हैं। इसके बाद ये सारा का सारा ब्लैक एरिया है एमनियोटिक फ्लूइड, जिसमें बेबी मूव कर रहा है और कुछ पार्ट अम्बिलिकल कॉर्ड का भी नज़र आ रहा है। मज़ीद जानने के लिए keep watching ultrasound dr Samra kesath।